क्रिश्तोफ़ किश्लोव्स्की दुनिया के महानतम फिल्मकारों में से एक थे। पोलैंड के रहने वाले थे और सिनेमा के व्याकरण में उन्होंने एक अभूतपूर्व योगदान दिया था। मॉडर्न सिनेमा के मास्टर। उनकी प्रसिद्ध फ़िल्में हैं dekalog, double life of Veronique. उन्होंने एक ट्रायोलॉजी भी बनाई थी, colour series, blue, white, red. अगर आपने नहीं देखी है तो खोज के देखिए, और अगर देख लिया है तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपकी पसंदीदा किश्लोव्स्की मूवी कौन सी है। लेकिन उसके पहले मैं अपनी पसंद बता देता हूँ। dekalog, सारे दस के दस पार्ट मुझे बहुत पसंद हैं। dekalog में एक एक घंटे की दस फ़िल्में हैं और उन्हें देखना एक अभूतपूर्व अनुभव है। बाइबल में दस नियम है, टेन कमांडमेंट्स, उन्हें dekalog कहा जाता है। उन्हीं की आधुनिक व्याख्या के साथ किश्लोव्स्की ने यह फिल्म बनाई थी। और साथ ही मुझे बहुत पसंद है कलर सीरीज में ब्लू वाला पार्ट। जूलियट बिनोशे ने कमाल का अभिनय किया है उसमें। किश्लोव्स्की की फिल्मों ने पूरी दुनिया में स्वीकृति पाई और कई फिल्मकारों को प्रभावित किया। मैं खुद सिनेमा नहीं बनाता, किताबें लिखता हूँ, लेकिन लेखन की मेरी शैली किश्लोव्स्की के सिनेमा से बहुत गहरे तक प्रभावित है, खासकर मेरी लंबी कहानियाँ। सिनेमा की तकनीकों से हम किस तरह अपने लेखन को एक अलग शक्ल दे सकते हैं, एक अलग आयाम दे सकते हैं, इस पे मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, अलग से एक एपिसोड बनाऊंगा। लेकिन आज बात करेंगे हम किश्लोव्स्की के बचपन की। इस महान फिल्मकार का बचपन बेहद गरीबी में बीता था। उसके बारे में उन्होंने अपने कई इंटरव्यूज में बोला, अपनी किताब किश्लोव्स्की ऑन किश्लोव्स्की में बताया भी है। तो आज की इस पाठ कथा में छोटा सा ये मार्मिक हिस्सा उन्हीं सबको मिला के बनाया गया है। सुनिए। हम बेहद गरीब परिवार से थे। मेरे पिताजी सिविल इंजीनियर थे और मेरी माँ एक ऑफिस में क्लर्क। मेरे पिताजी को टीबी थी और दूसरे विश्व युद्ध के बाद बारह साल तक इस रोग से जूझते हुए वो हर पल मरते रहे। उन्हें बार बार सैनिटोरियम भेजा जाता था। हम, यानी मेरी माँ, मेरी बहन और मैं, हमेशा उनके करीब रहना चाहते थे, इसलिए हम उनके साथ ही चले जाते। जिस शहर के सैनिटोरियम में उन्हें भर्ती कराया जाता, मेरी माँ उसी शहर के किसी दफ्तर में नौकरी कर लेती। जब पिता को किसी दूसरे शहर के सैनिटोरियम में भेजा जाता, तब हम वहां भी उनके साथ चले जाते। माँ फिर से नए शहर में अपने लिए नई नौकरी खोज लेती और यह सिलसिला चलता रहता।
बचपन में मेरे फेफड़े बेहद कमज़ोर थे, इसलिए हमेशा ये आशंका बनी रहती कि मुझे भी टीबी हो जाएगी। दूसरे बच्चों की तरह मैं भी फुटबॉल खेल लेता या साइकिल चला लेता, लेकिन ज़्यादातर समय मैं बीमार रहता था। इसलिए मुझे कंबल या चादर ओढ़ा के बरामदे में लिटा दिया जाता था। बरामदे या आँगन में इसलिए ताकि मेरे फेफड़ों को ताज़ा हवा मिलती रहे। ऐसे में मेरे पास काफ़ी समय होता। मैंने उस समय का इस्तेमाल पढ़ने के लिए किया। जब मुझे ठीक से पढ़ना नहीं आता था, मेरी माँ मुझे किताबें पढ़ के सुनाया करती थी। जल्दी मैंने पढ़ने की शुरुआत कर दी। मैं तेज़ी से पढ़ता था। रात में छोटी सी टॉर्च या मोमबत्ती की रोशनी में भी पढ़ लेता था। अक्सर चादर के भीतर मुँह ढांप के पढ़ता था और सुबह तक उसी तरह पढ़ता रहता था। जिस दुनिया में मैं रहता था उसमें दोस्त थे, साइकिलें थीं, यहाँ वहाँ थोड़ा बहुत भटकाव भी था, पर मेरे लिए किताबों की दुनिया भी उतनी ही अलग थी, उतनी ही असल थी। ऐसा नहीं कि मेरे पास सिर्फ कामू और दोस्तोयेव्स्की ही थे, ये तो मेरी दुनिया का महज एक हिस्सा थे। मेरी दुनिया में काउबॉयज भी थे और देसी नायक भी। मैं अच्छा साहित्य भी उतनी ही रुचि से पढ़ता था जितना कि ख़राब साहित्य। आज भी मैं ये साफ-साफ नहीं बता सकता कि मैंने दोस्तोयेव्स्की से ज़्यादा सीखा है या अमेरिका के किसी थर्ड रेट जासूसी लेखक से। मैं ऐसा कोई अंतर जानना भी नहीं चाहता। लंबे समय तक मैं ये मानता रहा कि दुनिया में भौतिक चीज़ों के अलावा कुछ चीज़ें ऐसी भी होती हैं जिन्हें आप छू नहीं सकते, दुकानों में ख़रीद नहीं सकते। किताब पढ़ना ठीक ऐसा ही अनुभव है। बरसों तक मैं ये सोचता रहा कि मेरे लिए पिता ज़्यादा महत्वपूर्ण थे बजाय माँ के, क्योंकि पिता जल्दी चल बसे थे। लेकिन आज मैं ये कह सकता हूँ कि मेरी माँ भी उतनी ही महत्वपूर्ण थी। उन्हीं के कारण मैंने फिल्म स्कूल में दाखिला लिया, उन्हीं के कारण मैं फिल्म लाइन में आया। फिल्म स्कूल की प्रवेश परीक्षा मैंने दूसरी बार दी थी। पहली बार मैं फेल हो चुका था, इस कारण दूसरी बार देनी पड़ी। माँ का सपना था कि मैं फिल्म स्कूल जाऊँ। परीक्षा देने के बाद उस दिन एक ऐसी घटना घटी जिसने मेरी महत्वाकांक्षाओं को आग की तरह धधका दिया। परीक्षा के बाद मैं घर आया, माँ को फ़ोन किया और तय किया कि हम वारसा में चौराहे पर सीढ़ियों के पास मिलेंगे। माँ को बहुत उम्मीदें थीं कि मुझे फिल्म स्कूल में दाखिला मिल जाएगा, मेरा एक अच्छा करियर बन जाएगा, हमारी सारी आर्थिक समस्याएँ दूर हो जाएंगी। लेकिन असल बात तो मैं जानता था कि मैं दूसरी बार भी फेल हो चुका हूँ।
वारसा में उस चौराहे पर वो सीढ़ियों पर ऊपर की तरफ से पहुंची थी और मैं नीचे की तरफ से। मैं आहिस्ता आहिस्ता उनके पास गया। मूसलाधार बरसात हो रही थी। वहां खड़ी माँ पूरी तरह भीग गई थी। फिल्म स्कूल की प्रवेश परीक्षा में मैं दूसरी बार भी फेल हो गया हूँ, ये बात जानकर वो बेहद दुखी और निराश थी। उन्होंने बेहद अफसोस के साथ कहा, शायद तुम फिल्मों के लिए बने ही नहीं हो। मुझे नहीं पता वो रो रही थी या बारिश के कारण उनका चेहरा और आंखें गीली थीं, लेकिन उन्हें इतना दुखी देख मैं उनसे भी ज़्यादा दुखी हो गया। वही क्षण था जब मैंने तय किया, दुनिया चाहे इधर से उधर हो जाए, अब मैं फिल्म स्कूल में दाखिला लेके ही रहूँगा। अब मैं पूरी दुनिया के सामने ये साबित कर दूंगा कि मैं सिर्फ और सिर्फ फिल्मों के लिए बना हूँ। सिर्फ इसलिए कि बहुत दुखी होकर मेरी माँ ने वो बात कही थी। ठीक उसी क्षण मैंने कुछ कर दिखाने की ठान ली। बरसों बीत गए। एक फिल्म फेस्टिवल के दौरान पत्रकार जब कई सारे निर्देशकों से सवाल कर रहे थे कि अगर आप फिल्म न बनाते तो क्या करते, सारे निर्देशकों ने खूब बढ़िया बढ़िया जवाब दिए। जब मेरी बारी आई, मुझसे वही सवाल पूछा गया तो मुझे वारसा के उस चौराहे पे खड़ी माँ का दुखी चेहरा याद आ गया। मैंने पत्रकारों को जवाब दिया, क्योंकि मुझे कोई दूसरा काम नहीं आता, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ फिल्मों के लिए बना हूँ। वहाँ उपस्थित फिल्मकारों में ये जवाब सबसे छोटा जवाब था, इसीलिए ये उस समय वहाँ के अखबारों की सुर्खी बन गया। पर सच बात तो ये है कि मैं आज तक नहीं जान पाया उस रोज़ माँ रो रही थी या बारिश हो रही थी। तो दोस्तों, पाठकथा का यह एपिसोड आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स करें। पाठकथा एक ऐसी सीरीज़ है जो मैं हर सोमवार को प्रस्तुत करता हूं, जिसमें मैं विश्व साहित्य से, विश्व के तमाम अच्छे लेखकों के लेखन से वो चुनिंदा अंश लेकर के आता हूं जो अमूमन दूसरी जगहों पर नहीं मिलते। कुछ दुर्लभ किस्म का लेखन मैं आप सभी के साथ शेयर करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि ये प्रस्तुतियाँ आपको अच्छी लगेंगी, अच्छी लगती होंगी। इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए जो साहित्य, सिनेमा, philosophy से जुड़े रहना चाहते हैं। मुझसे जुड़े रहिए, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।